भर भर के मतलब ज़्यादा ही कुछ भर भर के मुझे कमेंट्स आए हैं इस यूट्यूब चैनल पे और हमारे इंस्टाग्राम पेज पे कि यार आपका जो ये पेमेंट वाला वीडियो था हमें अच्छा तो लगा, पर ये इशू आ रहा है कि ये टर्म्स एंड कंडीशंस का Contract हम हमारे लिए कैसे बनाएं। आप हमें टर्म्स एंड कंडीशंस का आपका Contract दे दो। क्या होता है ये टर्म्स एंड कंडीशंस Contract, क्या ये इसकी ज़रूरत है नहीं है, इससे क्या काम बढ़ जाएगा, क्या हमें आसानी होगी, दिक्कत आएगी, या फिर हमारा काम कम हो जाएगा, पता नहीं क्या क्या लोग इससे एक्सेप्ट करेंगे। हज़ारों कमेंट्स आए हैं और इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है ताकि अगर आप एक photographer हो, प्रोफेशनल photographer हो और आप चाहते हो कि आप इसमें से पैसा कमाते हो या कमाना चाहते हो, तो आपको जो है टर्म्स एंड कंडीशंस का Contract बनाना चाहिए। इस देश में, भारत देश में 90% photographers का कोई टर्म्स एंड कंडीशंस Contract नहीं होता है। 10% ही ऐसे हैं जो Contract बना के बैठे हैं। अगर आप तीन साल पहले मुझे मिलते, मेरे पास भी कोई Contract नहीं था, अब बनाया है। सो, इस वीडियो में आप भी कैसे प्रोफेशनल लेवल पे काम कर सकते हो और ये टर्म्स एंड कंडीशंस आपको प्रोफेशनल कैसे बना सकती है एज ए photographer, ये इसका एक उदाहरण है, इसका एक डिटेल वीडियो है। I am very sure अगर आप इस वीडियो को देख लोगे आपकी लाइफ ना पचास परसेंट नहीं सौ प्रतिशत आसान हो जाएगी। अरे मेरा पेमेंट नहीं मिला, अरे मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा है, अभी तक Client आया क्यों नहीं है, मुझे चार घंटे से बिठा के रखा है, ये सारे प्रॉब्लम्स आपके जैसे छू मंतर हो जाएंगे। अरे यार दो लाख का पैसा अटका है, दो लाख का पैसा, छः महीना हो गया, Client पैसा देना ही नहीं चाहता है। कहने मैंने डिलीवरी कर दिया, मैंने बोला कि अच्छे लोग हैं, इंसान भले लोग हैं, कहाँ पे हमारे साथ गलत करेंगे, पर यार मेरे जैसे photographer के साथ गलत हो गया, दो लाख रुपए का मेरा पेमेंट बाकी है। यार साढ़े चार बजे से बैठा हूँ, आठ बजे तक भी फंक्शन चालू नहीं हुआ है, साढ़े तीन घंटे से यहाँ पे बैठा हूँ यार, साढ़े तीन तीन घंटा हो गया, ये कोई हद है यार। हम लोग को इतना जल्दी बुलाते हैं, अभी तो डेकोरेशन भी चालू नहीं किया है और हम यहाँ पे तीन चार घंटे से पता नहीं क्या कर रहे हैं। गलत है यार, एटलीस्ट इतना तो photographer का इज्जत करो कि टाइम पे बुलाया, चार चार पाँच पाँच घंटे, दो दो तीन तीन घंटे हम आपकी राह देख रहे हैं। Client को समझना चाहिए था। मैंने उनको बोला था मेरे को राइट टाइम दो, और मेरे को तीन घंटा जल्दी बुला के रख दिया है यहाँ पे। वो लोग खुद भी नहीं आए हैं। अरे यार फ़ोटो सिलेक्शन अभी तक नहीं मिला है, एक साल हो गया है, ये Client ने कोई फ़ोटो सिलेक्ट करके नहीं दिया है। एल्बम का पैसा बाकी रखा है, मेरे को पैसा देने का बाकी रखा है और एल्बम भी छपवाने का बाकी है। मैं एक साल से Client को फॉलोअप दे रही हूँ कि फ़ोटो सिलेक्शन के लिए फ़ोटो दे दो, दे दो, दे दो, दे दो, कोई फ़ोटो का सिलेक्शन नहीं मिल रहा है। कितना बजा रे? साढ़े नौ बजा।
साढ़े नौ बज गया और अभी तक प्री वेडिंग शूट चालू भी नहीं हुआ है। मैं साढ़े छः बजे से यहाँ पे बैठा हूँ, सनलाइट तो चला गया। अभी क्या दस बजे Client आएगा? दस बजे से लेके मैं कब तक प्री वेडिंग करूँगा? मैंने बोला था कि सात से दस प्री वेडिंग होगा, सुबह का लाइटिंग सबसे बेस्ट होता है, उसके बदले ये लोग साढ़े नौ बजे आएंगे, तो क्या हम लोग दो बजे तक, दोपहर के दो बजे प्री वेडिंग करेंगे इतनी धूप में? ये सही नहीं लग रहा। अरे ये Client ने खाना बोल, खाने के लिए ना बोला है, हमारा खाना इधर नहीं है, हमारा खाना कहीं और है। एक्चुअली हम लोग को ना बोला कि आप इधर खाना मत खाओ। अभी यार छः घंटे से काम कर रहे हैं, खाना नहीं खाएंगे तो कहाँ पे खाना खाएंगे? ये तो बहुत ही इंसल्ट है ना यार। मैंने बोला था कि हमारा खाने का भी आपके वहाँ पे रहेगा, तब हाँ बोला था, अब बोल रहे हैं कि आपका खाना इधर नहीं है, एक प्लेट तीन हज़ार रुपये का है, आपका खाना यहाँ पे नहीं है, आप कहीं और खाना खा लो। गलत है ना यार। अरे यार Client डेटा लेने को ही नहीं आया। ये photographer जिसका मैंने एक्सपोजिंग का काम किया था, वो photographer एक्सपोजिंग लेने को ही नहीं आया, मतलब फ़ोटो लेने को भी नहीं आया और पैसा भी नहीं दे रहा है। क्योंकि मैं जो था दूसरा तीसरा photographer था, तो पहले photographer का काम Client को दे दिया, मेन पार्टी को दे दिया, और जो ये photographer है मेरा एक्सपोजिंग ही बाकी रखा है। आज मैंने पूरा दिन मेहनत किया, पूरा दिन photography का काम किया, और मेरा जो पाँच हज़ार रुपया एक दिन का photography का बनता है वो अभी तक मुझे नहीं मिल रहा है। मैंने इस पार्ट, इस photographer, मतलब मैं जो है पाँच साल से photography करता है, जो Client है, जो photographer है, मैं उनके पास, मतलब वो जब भी उनको ज़रूरत रहता है मैं photography करने को जाता है, मेरा रिलेशन बहुत अच्छा है। मैंने उनका पाँच ऑर्डर का काम किया है, मेरे को चार ऑर्डर का काम का पैसा दिया, एक ऑर्डर का पैसा का काम नहीं दे रहे हैं। बोल रहे हैं कि हम लोग बाद में आपको पैसा देंगे, बाद में पैसा दे देंगे। ऐसे करते करते अभी मेरा तीन ऑर्डर का पैसा बाकी है। गलत है ना यार, मतलब चार ऑर्डर का पैसा का काम पैसा दिया और तीन ऑर्डर का जो था वो पैसा ही नहीं दिया, ये भी बहुत गलत है। पैसा तो मिलना चाहिए ना, एक्सपोजिंग करते हैं, एक एक दिन का हमारा सवाल रहता है। अरे यार ये मेकअप आर्टिस्ट को कोई बुलाओ, मेकअप आर्टिस्ट ने दो घंटा ले लिया है, दो घंटा ले लिया है एक्स्ट्रा। मतलब मैंने बोला था कि आप दो घंटे में मेकअप करवा लेना, दो के बदले चार घंटा हो गया। अब Client हमको बोल रहा है कि आपने फोटो सही से नहीं खींचा है। अरे भाई लाइटिंग चला गया, टाइम चला गया, अब टाइम ही नहीं है, मैं फोटो खींचूंगा कैसे? आपने सारा काम टाइम तो मेकअप आर्टिस्ट को दे दिया है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये जो मैंने आपको अभी दिखाया, यही सारे होते हैं photographers के प्रॉब्लम और ऐसे हज़ारों प्रॉब्लम्स। हम सब जब भी ये इंडस्ट्री में आते हैं, चाहे दो साल, पाँच साल, दस, बीस साल से इस इंडस्ट्री में काम करते हैं, हम सबको ये दिक्कत आती है। Client ने कुछ बोल दिया, photographer ने अपने एक्सपोजर मतलब फ्रीलांसर को कुछ बोल दिया, जो वहाँ पे आपके वहाँ पे नौकरी करते हैं उनको पगार नहीं दिया। ऐसे हज़ारों चीज़ें हैं हमारी इंडस्ट्री में और हम इस सबसे वाकिफ़ हैं क्योंकि हमारे साथ ये सब हो चुका है। अभी इसका सोल्यूशन क्या है, क्या करोगे कि आपको इसमें से कोई भी दिक्कत ना हो? मुझे पूछो, पिछले दो साल में एक भी बार मुझे ये प्रॉब्लम नहीं आई है। इसका सोल्यूशन है टर्म्स एंड कंडीशंस। ये बनाओगे कैसे, पहले ये समझो इसका मतलब क्या होता है। टर्म्स एंड कंडीशंस का मतलब होता है कि भाई मैं आपका काम लूँगा पर मेरे कुछ टर्म्स है, मतलब पैसा तो नक्की हो गया कि भाई एक लाख का काम है वो नक्की हो गया, पर इसके ऊपर होता है कि मेरे कुछ टर्म्स है कि मैं ऐसे ही काम करूँगा, मुझे ये सारी फैसिलिटीज़ चाहिए रहेगी, ये नहीं होगा तो मैं नहीं काम करूँगा। इससे कहता है कि मेरे टर्म्स है, ये मेरी कंडीशंस है, अगर आपको जमता है तो हाँ बोलो, नहीं कर आप इस काम को रहने दो, जाने दो। टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है। तो इसके आगे हम लोग बढ़ेंगे कि इस टर्म्स एंड कंडीशंस को बनाते कैसे हैं, इस पे अटल कैसे रहते हैं। सबसे पहले पेपर और पेन लो और लिखो। अभी तक आपको जितने भी तकलीफें हुई है, जैसे आपका किसी ने पेमेंट बाकी रखा या आपको जो है पेमेंट लेने को भी, देने को भी नहीं आए, डेटा भी लेने को नहीं आए, एक एक साल तक फ़ोटो का सिलेक्शन नहीं दिया, आपको जो है सिनेमैटिक वीडियो बनाने के लिए गाने नहीं दे रहे हैं लोग, मतलब ये जो भी है, जो भी आपको तकलीफ़ें आती है ना एज अ photographer कि भाई टाइम पे हम लोग को बुलाया पर चालू ही नहीं किया फंक्शन, या फिर चार घंटे का बोल के मेरे पास आठ घंटा काम करवा लिया, ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं photographer के। ये सारे आप पेपर पेन लिख के बैठो। ये लिखने के बाद आपको क्या करना है, इस सब का सोल्यूशन कि भाई देखो मैं चार घंटा काम करूंगा, चलो हद से हद मैं पाँच घंटा काम करूंगा, पाँचवें घंटे के बाद मेरा फुल डे लग जाएगा। चार से पाँच घंटा हाफ डे है, ये पूरी इंडस्ट्री समझता है, पर अगर इसके ऊपर होता है तो मेरा एक्स्ट्रा पैसा लगेगा, पर आवर का या पूरे दिन का, जो भी फिर आपको उनको बताना है वो। अगर मैं चार घंटा काम करता हूँ और, और आप अगर मेरे साथ ऐसे बात करो, ठीक है तेरा डेटा दे दे, पेमेंट मैं तेरे को दे दूंगा, नहीं, ये लो डेटा, दो मेरा पैसा। अगर आप photographer के साथ काम कर रहे हो, ये रूल बनाना ज़रूरी है। जब तक वो आपको पैसा नहीं दे रहा है तब तक आपको आपके कैमरा से कार्ड निकाल के भी उनको नहीं देना है। अगर वो ऐसा बोलते हैं कि मेरा ही कार्ड यूज़ करो, आप मेरा ही कार्ड यूज़ करो आपके कैमरा में, ठीक है, आपको चलो कैमरा भी दे रहा है, कैमरा भी दे रहा है, आपको कार्ड भी दे रहा है, फिर भी कार्ड आप आपके पास रख दो, नहीं, हम आपको तब तक आपका कार्ड, आपका खुद का कार्ड तब तक नहीं देंगे जब तक आप हमें आपका पेमेंट नहीं दोगे। अगर आप यहाँ पे अटल रहे तो सही है। आपको लगेगा कि नहीं यार मैं ऐसा करूँगा ना तो मेरे को कोई काम ही नहीं देगा। अगर आपका काम अच्छा होगा, आपका हर जगह पे स्वभाव अच्छा होगा, ऐसे photographer बहुत कम मिलते हैं। अगर आप सही हो तो जिसको आपको काम देना है वो आपको देगा ही देगा। अगर आप मुकर गए, आप ठंडे पड़ गए, तो फिर वो आपका एडवांटेज उठाने के लिए बैठ जाएगा। यही रहते हैं, पूरी दुनिया ऐसी है। आप अगर ठंडे गिरे तो वो तो आपको नोचने ही बैठा है।
आपको अटल रहना है कि देखो यार मैं हर जगह पे सही हूँ, फिर मेरे को पेमेंट में प्रॉब्लम क्यों? और काम हम लोग किस लिए करते हैं? पैसों के लिए। ठीक है, मज़ा आ रहा है काम करने के लिए, पर घर चलाने के लिए पैसे चाहिए भाई। हम थोड़ी ना अमीर बाप के बच्चे हैं कि हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। फ़र्क तो हर रुपये का पड़ता है हम लोग को। तो यहाँ पे होना चाहिए। अगर आप एक photographer हो, Client आपको ऐसा बोल रहे कि ठीक है अभी हम आपको दस परसेंट पैसा देंगे, आगे का आपका काम देखने के बाद पैसा देंगे। मेरे को ये बताओ, आप सोने की दुकान में जाते हो सोना खरीदने के लिए, तो वो क्या ऐसा बोलते हो आप वहाँ पर जाके कि ठीक है आप हमको सोना दे दो, शादी में हम लोग सोना पहनेंगे, देखेंगे कि सोना आपका छुपता तो नहीं है कहीं पे, और अगर अच्छा लगेगा तो सोने का पैसा देंगे। ये कोई बात हुई? आप सोने की दुकान से बाहर भी कदम नहीं रख पाओगे जब तक आप उसको पैसा नहीं दोगे। तो photographer को क्यों भाई? मेरे को ये बताओ, लोग एडवांस देने में इतना तकलीफ करते हैं। मुझे ये कहो, जो ये हॉल वाले होते हैं, जो ये केटरर वाले होते हैं, छः छः महीने पहले से एडवांस लेके बैठ जाते हैं कि भाई आपका अगर कुछ भी हुआ मैं आपको हॉल का पैसा डिपॉजिट भी वापस नहीं दूंगा। आपको जो है छः महीना पहले हमें पैसा हॉल का बुकिंग का पूरा पैसा हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, फिर ही मैं आपका हॉल का बुकिंग करूँगा। हॉल वाले, केटरर वाले, ये सब लोग वो सब कर रहे हैं, तो हम photographer क्यों बचे हैं भाई? हम अपना पेमेंट क्यों टाइम पर ना लें? सही है कि नहीं? तो ये बात समझो। अगर आपने सामने वाले को बोला है कि भाई मैं छः बजे आ जाऊंगा और आप अगर साढ़े छः बजे पहुँचे, क्या Client आपको छोड़ने वाला है? कच्चा चबाएगा, आप साढ़े छः बजे आ गए, आपको हमारे फंक्शन का वैल्यू नहीं है, आप आधा घंटा लेट आए गए, ऐसे कैसे लेट आ गए, हमारा तो फंक्शन चालू हो गया था। आपको कच्चा चबा जाएगा कि नहीं? वो छोड़ेगा आपकी दस मिनट भी वो? पर अगर वो छः के बदले रात को आठ बजे नौ बजे आता है तो सही है। तो मतलब हम तीन घंटा यहाँ पे बैठे और आपकी राह देखे, और फिर अगर आपका फंक्शन एक्सटेंड हो जाए तो उसका पैसा हमें नहीं लगाना है, उसके लिए भी हम आपके लिए खड़े हैं। और आप जो है अगर हम पंद्रह बीस मिनट भी लेट आते हैं तो इतना लंबा लेक्चर दे देते हो। हाँ, अगर आप खुद लेट हो तो कुछ नहीं, पर हम अगर लेट आते हैं तो हमें इतना सुनाया जाता है। इसीलिए हम छः बजे के फंक्शन में साढ़े पाँच, पाँच बजे पहुँच जाते हैं, और वो लोग जो है छः के बदले अगर नौ बजे भी लगाते हैं, सॉरी सॉरी भी नहीं बोलते हैं। क्या फ़र्क पड़ता है, आया है बैठा है, कोई इज्जत है कि नहीं भाई हमारा? हम क्या एलिया में एलिया है क्या? अगर photographer लोगों का पता है प्रॉब्लम क्या है, हम लोग ये चीज़ समझते ही नहीं है। मैं आपको बताऊँ ना, ये इंडस्ट्री में मैंने इतने लोगों को मैं मिली हूँ ना, photographer लोग ना इतने मायूस ऐसे कि हाँ ठीक है ना, पाँच हज़ार रुपये मिल रहा है ना, दस हज़ार पैसे, पैसों के लिए इतना नीचे गिर जाते हैं कि हर अपनी अपनी इंसल्ट भुगत लेते हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी क्या बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे?
अगर कहीं पे कोई Client आपकी इंसल्ट कर देता है कि देखो आपका खाना यहाँ पर नहीं है, भाई पहले से बोल के रखना था ना खाना यहाँ पे नहीं है, हम कोई आपकी शादी में खाना खाने थोड़ी आए हैं, पूरा दिन बारह घंटे मजदूरी किया है उसके बाद खाना खा रहे हैं। और ये तो इतना तो आपको इज्जत देना चाहिए। आप तीन सौ गेस्ट को खाना खिला सकते हो, वो पांच photographer अभी आपको भारी पड़ रहे हैं खाना खिलाने के लिए। चलो हो सकता है आपका प्लेट का खर्चा बहुत महंगा है, ठीक है, बहुत महंगा रहेगा, तो फिर पहले से बोल के रखिए कि आपका खाना इधर नहीं है, आप पहले से कहीं इंतज़ाम करके रखिए, और उस इंतज़ाम का भी आपको ही पैसा देना है। मतलब अगर हम लोग बाहर खाना खाने जा रहे हैं, बिल तो आप पे ही फटेगा। ये सारी चीज़ें लिखित में टर्म्स एंड कंडीशंस में होती है। मतलब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है पचास परसेंट अभी दो, पचास परसेंट जब तक आप आगे का नहीं दोगे तब तक हम आपका काम भी शुरू नहीं करेंगे। काम शुरू करेंगे तब जब हमें पैसा मिलेगा। अगर ज़्यादा काम, अगर करेक्शन कराओगे एक दो बार तक ठीक है, अगर करेक्शन पे करेक्शन कराओगे पेमेंट उसका एक्स्ट्रा लगेगा। चार घंटे के बदले आठ घंटे काम कराओगे, हाफ डे का फुल डे लगेगा। ये सारी चीज़ें लिख के रखी होती है। ये लिखा हुआ पहले उनको भेजो, फ़ोन पे बातें मत करो, ये बतिया रहे हो सिर्फ। आपने बोला था हमें नहीं पता, हमारी कब ऐसी बात हुई, नहीं नहीं हमने तो बात ही नहीं। मुकरना कौन सी बड़ी बात है आज के ज़माने में। हाँ बोला था नहीं बोला था, लिखा हुआ सबको पढ़ाई देता है। उसने कंफर्म किया, हाँ ठीक है मैं गया, हाँ सही है, उसने रीड करके आपको कंफर्म किया है ना, अब फट से काम करो। और आपको मन में ऐसा डर है ना कोई काम नहीं देगा, बेवकूफ़ हो आप, गलत जा रहे हो। क्यों नहीं देगा? जो इंसान में आर्ट है उसकी आर्ट के कदरदान भी बहुत है। जब आप वट से धंधा करोगे ना कि नहीं मेरे को पता है मैं क्या कर रहा हूँ, तो फिर आपकी लोग इज्जत करेंगे। पर ये टर्म्स एंड कंडीशंस का बनाने के पहले आप में भी कुछ ऐसी खूबी भी होनी चाहिए। आपका काम अड़िखम अच्छा होना चाहिए, आपको आपके काम में आपकी जो आपका खुद का डिसिप्लिन भी होना चाहिए। भाई पाँच बजे बोला है, मैं साढ़े चार बजे पहुंचा हुआ हूँ। मेरे खुद के जो कपड़े हैं, कपड़े भी व्यवस्थित होने चाहिए। कुछ भी लगेर वगैरह आपकी अगर कोई इज्जत करे तो आप खुद थोड़ा तैयार भी हो जाओ। कोई ऐसा ऐसा बाबा की तरह घूमते रहते हो और कुछ बाल भी नहीं कटवाए हैं, कपड़े भी एकदम you know दो सौ दो सौ ऐसे कुछ भी कपड़े पहन के ये तो ऐसे आ गए हो शादी में, फिर आपकी कोई इज्जत कर रहा बहुत डिफिकल्ट है आपकी इज्जत करना। आप थोड़े से व्यवस्थित रह के, ऐसा नहीं बोल रही बहुत खर्चा करो अपने पीछे, करो तो भी अच्छा है, नहीं करो तो भी ठीक है, पर व्यवस्थित होना चाहिए। आपका बोलने का तरीका, व्यवहार अच्छा होना चाहिए। जब ये सब अच्छा आप, और वो इतनी बड़ी भी बात नहीं है यार, बस आपको आपका अच्छे से काम करना है। पर फिर जब आप अच्छे से काम करते हो, वट से धंधा करना सीखो। कितनी बार ऐसा होता है कि कपल शूट करना है, कपल शूट में आपने बोला कि भाई पंद्रह मिनट है, पंद्रह मिनट है, ऐसा हम लोग को बोल देते हैं। मेकअप आर्टिस्ट को चार घंटा देते हैं और हमें सिर्फ पंद्रह मिनट देके ढकेल देते हैं। आपको आपके टर्म्स एंड कंडीशंस में ये भी लिखना है कि भाई मेरे को एक घंटा अच्छे से photography करने का लगेगा, कम से कम चलो आधा घंटा दे देना, पर अगर आप ऐसा बोल रहे हो पंद्रह मिनट मैं कर दूंगा, पर पंद्रह मिनट में फिर आप अल्लाह ग्रांट सब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। भाई हम भी इंसान हैं, लाइटिंग सेट करने में दस मिनट लग जाता है यार, पंद्रह मिनट में काम हो जाएगा, पर फिर आप वो जो एक्सपेक्टेशन रख के बैठे हो फिर आप कुछ बोल नहीं सकते मुझे। एक ही साइड से photographer होगा, दोनों तरफ से, लड़की वालों का अलग, लड़के वालों का अलग, और यहाँ पे मंडप में ऐसा भसड़ मचाई रखी है, कभी इसको देखो, अच्छा चलो इसका हो गया, अब मेरे को देखो, अब मेरे का हो गया, अब इसको देखो, ये क्या है ये सब? एक photographer होना चाहिए दोनों तरफ से। अगर दोनों तरफ से एक photographer नहीं है, अलग अलग है, तो फिर आप समझ लो कि जो आप काम देख के बैठे हो कि हमको ऐसा ही काम चाहिए, उसमें थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ होगा, क्योंकि आपने हमारा सुना नहीं है। ये सारी चीज़ें मैं लिखती हूँ, वो आपको भी लिखनी चाहिए। आप समझ रहे हो, आप व्हाट से धंधा नहीं करोगे ये इंडस्ट्री कभी ऊपर नहीं आएगा। अगर मैं धंधा कर सकती हूँ ये टर्म्स एंड कंडीशन रख के और मेरे को बिजनेस आ रहा है, अच्छा आ रहा है, तो फिर आपको क्यों नहीं आएगा भाई साहब? आप भी रख के बैठो ना। अगर हम सब करेंगे, अगर हम सब टर्म्स एंड कंडीशंस लगाएंगे, तब जाके ये इंडस्ट्री की कोई ये रहेगी कि भाई ठीक है photographer अब थोड़े टर्म्स एंड कंडीशंस वाले होते हैं, समझ के, क्योंकि हॉल वालों का कैसा टर्म्स एंड कंडीशन है, कोई भी बैंकेट हॉल वाला टर्म्स एंड कंडीशन का Contract साइन करवाता है आपके पास, तो फिर हम क्यों नहीं करवा रहे भाई? ये समझो, डरो मत, आगे बढ़ो। अच्छा, ये मैंने बहुत बार देखा है, काफ़ी photographer झगड़ा करते हैं, अभी देख मैं क्या करता हूँ, मेरे को बोला ना इससे पेमेंट नहीं देगा, मैं देख क्या करता हूँ, उसके घर पे घुसेगा, झगड़ा करेगा, पेमेंट अपना लेके आएगा। मेरे को ऐसा किया ना ये सामने वाला photographer में, अब देख मैं क्या करता हूँ, बहुत बोल रहा है ना, क्या झगड़ा करने का मतलब है ये सब? ये पटेली दिखाने का क्या मतलब है कि मैं ये है, मैं वो है, कुछ ज़रूरत नहीं है सब झगड़ा करने का, कोई ज़रूरत है ही नहीं। मेरा किसी के साथ झगड़ा नहीं होता भाई, लिखा हुआ है, मैं ऐसे ही चलूँगी, मैंने आपको बोल के रखा था और मैं ऐसे ही बढ़ूंगी। बढ़ना है तो बोलो, बढ़ने के बाद अगर ये सब हुआ, मतलब जो होता है वो होगा ही, तो देख लो मैंने आपको लिख के बोला था ना, ये नहीं होना चाहिए। देखो जब आप ऐसे बात करोगे, दो घड़ी लोग आपकी इज्जत करेंगे कि आप झगड़ा नहीं कर रहे हो, आप बातचीत कर रहे हो, आप रिएक्ट नहीं कर रहे हो कि भाई चढ़ गए, आप रिस्पॉन्ड कर रहे हो कि देखो मैंने बोला था। रिस्पॉन्ड और रिएक्ट में फ़र्क होता है। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई हो। इस इस चीज़ से हमारी इंडस्ट्री बहुत आगे आएगी। हम जैसे photographer जो टर्म्स एंड कंडीशन लेके बैठे हैं, और मेरे जैसे भी काफ़ी है, वो लोग आगे बढ़ रहे हैं, ऐसे ही आगे बढ़ रहे हैं। आपको भी अगर आगे बढ़ना है, Contract बनाना सीखिए, बहुत बड़ी बात नहीं है। सबके प्रॉब्लम्स लिखिए, प्रॉब्लम का सोल्यूशन लिखिए, और ऐसा भी सोल्यूशन मत लिख दीजिए कि भाई तुम्हारा ही अच्छा है, मतलब हमारे लिए ही अच्छा है, ये टाइम चाहिए, वो टाइम चाहिए। Client के लिए भी अच्छा है। Client को भी बहुत सारे ऐसे photographer मिल जाते हैं जो photography करके जाते हैं, फिर छः महीने तक फ़ोटो ही नहीं देते हैं, तो उनके लिए भी है। मैंने अपने टर्म्स में वो भी लिखा है कि भाई देखो तीन महीने तक हम आपका डेटा संभालेंगे और तीन महीने के अंदर आपको हम आपका डेटा दे भी देंगे। तीन महीने के ऊपर हमारी डिलीवरी लेट नहीं होगी, मैंने लिखा हुआ है।
कि तीन महीने के ऊपर हम आपका जो है डिलीवरी लेट नहीं करेंगे। तो कहने का ये है, Client को भी अश्योरेंस मिलता है कि देखो ये photographer ने मेरे को लिख के दिया, मतलब ये सारा काम वो देगा, सामने मेरे को उसके कुछ टर्म्स फॉलो करने हैं, ठीक है। तो आपका खुद का ही मत देखे रखो कि मेरे लिए क्या अच्छा है, सामने वाले के लिए भी क्या अच्छा है, उसको भी क्या श्योरिटी मिल रही है कि इसने मेरा क्या ख्याल रखा है, वो भी उसमें लिखो। प्रोफेशनल लगता है, प्रोफेशनल photographer बन जाओगे। आने वाली वेडिंग सीजन में ये चीज़ आप ट्राई कर सकते हो। I am very sure कि आपका एक स्थान बढ़ेगा, आपका सौ में से अस्सी प्रतिशत टेंशन कम हो जाएगा। मैं तो बोलूँ सौ ही सौ परसेंट टेंशन कम हो जाएगा कि आपका लिखा हुआ है सब कुछ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, like, share and subscribe to our channel, क्योंकि आप देख सकते हो एकदम भारी कंटेंट यहाँ से आ रहा है। एंड हमारे इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हो क्योंकि उसमें तो हम लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। और thank you so much everyone, see you soon.